Hello friends, welcome to crazy kitchen. आज मैं आपके लिए फिर से एक केक की रेसिपी लाई हूँ, जिसके लिए मैंने स्पंज रेडी किया है। ये हाफ़ के जी का स्पंज है, जो कि पाइनएप्पल फ्लेवर का मैंने बनाया है। इसकी मैंने लेयरिंग काट कर रखी है। अगर आपको लेयरिंग किस टाइप से कटती है देखना हो तो आप पिछले video में देख सकते हैं। ये मैंने थ्री लेयर इसका काटा हुआ है। अब हम इसका केक का आइसिंग स्टार्ट करते हैं। आइए मैं आपको बताती हूँ किस टाइप से। सबसे पहले हम एक केक बोर्ड लेंगे और मैंने ये व्हिप क्रीम व्हिप करके रखी है। इसको मैंने पाइपिंग बैग में भरा है। हल्का सा हम इसको बोर्ड में लगा लेंगे और इसको नाइफ से स्मच कर लेंगे। स्मच करने के बाद हम इसमें अपना केक का फर्स्ट लेयर रखेंगे। स्मच अच्छे से करिए, जिससे क्या हमारा केक है ना, यहाँ वहाँ खिसकेगा नहीं और इस पर फिक्स हो जाएगा। अब मैं केक का फर्स्ट लेयर इस पर रखूँगी। ये देखिए, इसको फिक्स कर लीजिए, ये फिक्स हो गया है। अब इसके बाद मैं इसमें शुगर सिरप जो रहता है उसको इसमें हल्का हल्का सोकिंग करूँगी। ये जो शुगर सिरप बनाया मैंने, इसमें प्लेन वाटर और ये पाइनएप्पल क्रश है, इससे मेरा शुगर का शुगर वाटर बना है। इसको आप हल्का हल्के हाथ से इसको ब्रश से आप पूरे में फैलाइए और इसको सोकिंग कीजिए। अब मैंने पाइपिंग बैग में अपना क्रीम भर के रखा है। ये जो क्रीम है इसमें मैंने पाइनएप्पल एसेंस मिलाया है, जिससे हमारा फ्लेवर अच्छे से आएगा। और इजीली इसको लगा लीजिए। फिर नाइफ से पूरा स्मच कीजिए और इसको इक्वल थिकनेस में आप फैला दीजिए। पाइपिंग बैग से जब भी हम क्रीम लगाते हैं काफ़ी इजीली लग जाता है और इसका थिकनेस रहता है, इक्वल आता है। अब मैं ये जो क्रश है अपना पाइनएप्पल क्रश, एक लेयर में आप इसको एक से डेढ़ स्पून डालेंगे तो इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगेगा और इसको पूरे लेयर में फैला दीजिए। अब मैंने सेकंड लेयर रखा है और इसको भी मैं शुगर सिरप से अच्छे से सोकिंग करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, शुगर सिरप से सोकिंग करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि केक का जो हमारा मॉइस्चर रहता है वो उसी पर डिपेंड करता है कि हम किस टाइप से उसमें सोकिंग कर रहे हैं। सेम उसी टाइप से मैं सेकंड लेयर का भी क्रीम लगा लूँगी, व्हिप क्रीम, और इसको भी स्मच कर लूँगी। हमारा प्रोसेस सेम रहता है, लेकिन क्या है अभी मैं आपको बता इसलिए बता रही हूँ क्योंकि कई नई नए सब्सक्राइबर रहते हैं तो उन्होंने फ़र्स्ट टाइम देखा हुआ है, तो उनको नहीं पता चलेगा किस टाइप से हम इसकी लेयरिंग करते हैं, इसलिए मैं पूरा लेयरिंग का प्रोसेस बता रही हूँ। अब ये थर्ड लेयर रख दी है और इसका बटर पेपर हम हटा लेंगे और नाइफ से हम चारों तरफ इसको इसीलिए इसको करते हैं क्योंकि ये हमारा इक्वल बना है कि नहीं, नहीं तो केक टेढ़ा भी हो जाता है कभी-कभी। आप ऊपर वाली लेयर में सोकिंग कर लीजिए।
इसके बाद हम इसकी क्रम कोटिंग करेंगे। क्रम कोटिंग के लिए थोड़ा सा क्रीम की ज़रूरत पड़ता है, जिससे कि हम इसका पूरा इवन तरीके से क्रम कोटिंग कर सकते हैं। देखिए, इसको पैलेट नाइफ से हल्का सा फैलाइए और ये हमारा क्रम कोट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद हम इसको फाइनल टच देंगे। फाइनल टच देने के लिए मैंने जो क्रीम है उसमें अपना पाइनएप्पल एमल्शन मिलाया है। पाइनएप्पल एमल्शन मीन्स इसमें येलो कलर होता है और फ्लेवर और इसमें कलर दोनों ही रहता है, जिससे हमको काफ़ी अच्छा टेस्ट मिलता है। देखिए, अब ये हल्का सा लाइट येलो कलर का क्रीम बन गया है, जिससे मैं अपना फिनिशिंग टच दूंगी। तो मैंने इसको भी आइसिंग बैग में भर लिया है और मैं उसी टाइप से इसको भी रोटेट करते हुए पूरा कंप्लीट कर दूंगी। ये जो प्रोसेस है काफ़ी इजी रहता है, इसको बिगनर्स भी कर सकते हैं और इससे फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। इसको करने के बाद मैं पैलेट नाइफ से इसको स्मूथ कर लूँगी। देखिए, स्मूथ करने के लिए आप स्क्रबर भी ले सकते हैं या पैलेट नाइफ से। मेरा तो पैलेट नाइफ से काफ़ी इजीली हो जाता है, इसलिए मैं करती हूँ। अभी मैंने कॉम्ब लिया है, ये केक कॉम्ब है, इसको मैं जो मोटा वाला साइड है उससे इसको लाइन डालूँगी। आप किसी भी साइड से डाल सकते हैं। ये कंप्लीट हो गया है। अब ऊपर जो क्रीम आ गई है उसको हम नाइफ से हटा देंगे, जिससे काफ़ी अच्छा फिनिशिंग हमारा दिखाई देगा। देखिए, हमारा फिनिशिंग हो गया है, केक कंप्लीट हो गया है। अब मैं आगे का प्रोसेस करूँगी। ये मैंने न्यूट्रल जेल लिया है जो कि मेरे घर का बना हुआ है। इसमें मैंने पाइनएप्पल इमल्शन मिलाया है, कलर नहीं मिलाया है, जिससे अपने को टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा और ये काफ़ी अच्छा होता है। न्यूट्रल जेल हल्का सा पाइपिंग बैग में डाल के आप फैला दीजिए और इसके बाद हम इसको नाइफ से स्मच करेंगे। ये जो न्यूट्रल जेल है हमको पूरा ऊपर की तरफ इसको फैलाना है और इसको नीचे हम ड्रिपिंग करेंगे। देखिए, इसको थोड़ा कम हो गया इसलिए मैंने डाल के पूरा फैला लिया है। अब इसको साइड में भी हमको ड्रिपिंग करना होगा, जिसके लिए हम पाइपिंग बैग से भी कर सकते हैं और स्पून से भी कर सकते हैं। मैं पाइपिंग बैग में मेरा जेल है इसलिए मैं पाइपिंग बैग से ही इसमें ड्रिपिंग कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए कि आपको पूरा करना है या जैसा भी करना आप कर सकते हैं, वो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये देखिए कंप्लीट हो गया है। अब मैंने व्हिप क्रीम ली है और सबसे छोटा स्टार नोज़ल लेता है उसको लिया है। और अभी मैं आपको एक नए टाइप का डिज़ाइन बता रही हूँ, क्योंकि रोजेट का डिज़ाइन काफ़ी कॉमन है जो कि हम देखते रहते हैं, इसलिए मैं नया डिज़ाइन लेकर आई हूँ आपके लिए। अब ये मैं हल्का हल्का सा एक पॉइंट दे के एक फ्लावर बना रही हूँ, जो कि स्टार नोज़ल है सबसे छोटा, उससे ये काफ़ी सुंदर लगता है और अच्छा लगता है और थोड़ा नया डिज़ाइन भी है, इसलिए मैंने आज आपको नया डिज़ाइन ट्राई करके बताया है। ये देखिए, ये जो केक का ऑर्डर मेरा आया था ये जो केक का ऑर्डर था, एक छोटे से बच्चे का था, जो कि उस, उनकी मदर ने बोला था कि इस पर नाइन मंथ लिखना है। वो बच्चा जो जिसका ऑर्डर था, वो नाइन मंथ का कंप्लीट हुआ था तो इसलिए मैंने उसके लिए बनाया था। उन्होंने कुछ ख़ास नहीं बोला, पर ये बोला था कि जब ये केक पर आप कुछ लिखेंगे, राइटिंग करेंगे तो हैप्पी नाइन मंथ लिखिए। तो उन्हीं के हिसाब से मैंने इसको बनाया था। और डिज़ाइन उन्होंने कुछ भी नहीं बताया था, उन्होंने बोला था आप अपने अनुसार बनाइए, इसलिए मैंने थोड़ा सा ये नया डिज़ाइन ट्राई किया। देखिए, जो हमारा छोटा स्टार नोज़ल था, उसी से मैं आपको ये सॉइल जैसा डिज़ाइन भी बना रही हूँ। ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगता है और थोड़ा नया भी है। अब ये हमारा डिज़ाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब मैंने ब्लू कलर का स्प्रे लिया है। ये जो स्प्रे रहता है, बाज़ार में काफ़ी आसानी से मिल जाता है और इसका टेस्ट बिटर भी नहीं होता है। आप इजीली इसको स्प्रे कर सकते हैं वाइट कलर की क्रीम पे। ये सभी कलर में मिलता है स्प्रे और ये इजीली इसको केक को कलरफुल भी बना देता है। देखिए मेरा स्प्रे हो गया है। अब मैं थोड़ा सा डिज़ाइन और बचा है। अब मैंने लीफ नोज़ल लिया है, उससे मैं बॉर्डर जिगजैग करके बना देती हूँ, आगे पीछे करके। इससे काफ़ी अच्छा बॉर्डर बनता है। तो ये मैं लीफ नोजल से बना रही हूँ और क्रीम वाइट ही रखा है मैंने, क्योंकि ऊपर के हिसाब से मैं थोड़ा सा इसको मैच करूँगी। ये हमारा बॉर्डर कंप्लीट हो गया है। अब ये लीफ नोजल है, इसी से मैं वाइट कलर का हल्का हल्का सा लीफ बना दूँगी। ये जो केक है, इसमें ज़्यादा कलर नहीं है, only blue and yellow and white का कॉम्बिनेशन दिया है। देखिए लीफ नोजल से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। जहाँ मुझे खाली लग रहा है, वहाँ मैं लीफ बना दे रही हूँ और ये केक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब मैं थोड़ा सा इस पर डेकोरेशन पार्ट के हिसाब से करूँगी। तो सबसे पहले जिन्होंने ऑर्डर दिया था, उन्होंने बोला था हैप्पी नाइन मंथ तो मैं वो अपनी राइटिंग में लिखती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, राइटिंग मेरा अच्छा नहीं है, पर जब मुझे बोला गया तो फिर मुझे लिखना है तो मैं हैप्पी नाइन मंथ लिख देती हूँ और मैं अपने केक को कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए इसका कलर कॉम्बिनेशन कितना अच्छा लग रहा है, ब्लू एंड येलो का। फ्रेंड्स, आप कमेंट्स करके बताइए कि ये मेरा केक आपको कैसा लगा, डिज़ाइन कैसा लगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा video देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट्स कीजिए और बताइए कि आपको मेरे video कैसे लगते हैं और मैं आपको आगे किस टाइप का video बता सकती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस पर थोड़ा सा हल्का सा मैं जो स्प्रिंकल रहता है सिल्वर कलर का वो कर रही हूँ, जिससे मेरा केक काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है और बहुत अच्छा। ये जो केक है जिसको दिया था उन्होंने फीडबैक दिया कि ये काफ़ी टेस्टी और काफ़ी उनको अच्छा लगा देखने में। देखिए केक कंप्लीट हो गया है और आपको जो भी रेसिपी देखनी है आप मुझे बताइए। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Bye viewers.